कुछ सुनाने से कबल मैं तारिक यमाल अंसारी वाई साफ सूरत के सभी उन मुंतजमीन को मुबारक बात पेश करता हूं कि जो इतनी अच्छी महिफिले सजाते हैं हम लोगे के लिए और हम नए लिखने वालों को यहां पे दावत देते हैं सबसे इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग बार तालिया बजाएं सबसे पह stuck बात यह और मैं इसका शुक्र गुजार हूं कि आपने मुझे लिष्ट में रखा इतने अच्छे लोगों के इसके अब मैं आता हूं अपने शायरी के जानिब और शुरू करता हूं माबाप के हवाले से जिससे हमारा हम वजूद में हैं माबाप के हवाले से हैं कि कह दिया मैंने जान नहीं होगा कह दिया मैंने जान नहीं होगा बाप का हक अदा नहीं होगा माँ अगर खुश नहीं है तुम से तो खुश भी तुमसे खुदा नहीं होगा खुश भी तुमसे खुदा नहीं होगा बहुत शुक्रिया आप सुनें कि दिल लगाओ ना जानिसार करो कब कहा है कि मुझसे प्यार करो दिल लगाओ न जान निसार करो कब कहा है कि मुझसे प्यार करो कच्ची उम्रों का प्यार ठीक नहीं कच्ची उम्रों का प्यार ठीक नहीं थोड़े दिन और इंतिजार करो कच्ची उम्रों का बहुत शुलिया कच्छी उम्रों का प्यार ठीक नहीं ठोड़े दिन और इन्तजार करो एक मतला एक श्यर देखें कि मुह नहीं लगता मैं आप जैसों के मुह नहीं लगता मैं आप जैसों के आप पके नहीं हैं वादों के शर्त ऐसी है सच समझने को रहना पढ़ता है साथ जूटों के और शेर जो भाई साब ने पढ़ा उसके उमें शेर में ठाला हुआ है उमें पढ़ता हूँ कि क्या मुसीबत है रो नहीं सकते क्या मुसीबत है रो नहीं सकते दुख भी होते हैं वैसे लड़कों के दुख भी होते हैं वैसे लोगों के शेर उनाता हूं दर्द वाली ये बताया नहीं कभी उसने ढूंडेली दिल की कोई की मेरा नमबर डिलीट कर देना मेरा नमबर डिलीट कर दे न और फिर कॉल कार्ट दी उसने और फिर कॉल कार्ट दी उसने बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया एक मतला कुछ शेर देखें कि जो परिंदे शजर समझते थे शजर यानि पेड जो परिंदे शजर समझते थे वो मुझे अपना घर समझते थे वो मुझे अपना घर समझते थे ये शेर बताओ रहे खास थे कि मैं तुझे और मेरे घर वाले मैं तुझे और मेरे घर वाले मुझको खोने का डर समझते थे मुझको खोने का आरे आर्मकर्रन में मेरा चला जाएगा टाइम कॉंटेंट निए नहीं वो हमारा कभी हुआ ही नहीं वो हमारा कभी हुआ ही नहीं हम जिसे हम सफर समझते थे वह हम जिसे हम सफर समझते थे शेर सुना की डाल दी जान उसने खत्रे में डाल दी जान उसने खत्रे में हम जिसे समझते थे हम जिसे बहुत शुक्रा हम जिसे समझते थे एक मतला एक मतला दो शेर और सुने आप लोग देखिए गम शनास हैं लडके माफ करिएका देखिए गम शनास हैं लडके इसलिए भी तो खास है लड़के यह शेर बताव रहे खास लड़कियों तुम वफा करो ना करो लड़कियों तुम वफा करो ना करो इश्क में देवदास है लड़के इस तरफ सोगवार है परियां इस तरफ उदास है लड़के उस तरफ उदास है लड़के कुछ यह है कि बस एक है मैं बस पढ़के अपनी जगह लेता हूँ कि तू नया कोई हाथ कर मुझसे तू नया कोई हाथ कर मुझसे या तो फिर एहतियाद कर मुझसे उसकी तस्वीर सामने रखकर रोज कहता हूँ बात कर मुझसे बहर बहुती है बहर बहुती है